stock market में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। यहाँ पर बहुत सारे सेक्टर्स हैं जहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने पैसे को फ्यूचर के लिए इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं शेयर मार्केट में, तो यहाँ पर टॉप फोर कंपनीज हैं, टॉप फोर सेक्टर्स हैं जहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट्स करना चाहिए। इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है जहाँ पर मैंने इन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया है। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। इससे पहले मैंने जिन चार सेक्टर्स के बारे में बताया था उसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आईटी के सेक्टर में इन्वेस्टमेंट्स। लेकिन आईटी के सेक्टर में बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जहां पर उनके शेयर प्राइसेस काफी ज्यादा हैं और इसके साथ साथ काफ़ी ऐसी कंपनी है जिनके शेयर प्राइसेस काफ़ी कम हैं। तो हम लोगों को इन्वेस्टमेंट्स आखिर करना कहाँ चाहिए जहाँ पर लॉन्ग टर्म में अच्छे खासे रिटर्न्स मिलेंगे, क्योंकि अगर हम लोग ऑब्जर्व करेंगे तो यहाँ पर आईटी के सेक्टर में भी काफ़ी सारी इमर्जिंग कंपनीज हैं जिन्होंने अच्छे खासे रिटर्न्स दिए हैं इन्वेस्टर्स को। नमस्कार, मेरा नाम है विमल और मैं एक फाइनेंस प्रोफेशनल हूँ। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आईटी सेक्टर के बारे में सब कुछ। IT sector में कंपनीज अपना बिजनेस कैसे ऑपरेट करती हैं, इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि ये अपना रेवेन्यू कैसे जनरेट करती हैं जिसको हम लोग कहते हैं प्रॉफिट। इसके अलावा इन कंपनीज का बिजनेस मॉडल क्या होता है और इसके साथ साथ आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि इस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए कौन सी टॉप फाइव कंपनीज हैं जहां पर आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। आज की वीडियो की सबसे खास बात यह है कि आज की वीडियो में आपको किसी भी कंपनी के शेयर प्राइसेस के बारे में नहीं बताऊंगा और इसके साथ साथ मैं किसी भी कंपनी के शेयर प्राइसेस में कितना ग्रोथ हुआ है ये नहीं बताऊंगा, क्योंकि शेयर मार्केट में किसी भी कंपनी के शेयर का स्पेसिफिक एनालिसिस करना हो या किसी स्पेसिफिक सेक्टर का एनालिसिस करना हो, यहाँ पर प्राइसेस के अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जैसे कंपनी का बिजनेस मॉडल, कंपनी का मैनेजमेंट कैसा है और कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर, कंपनी के फाउंडर कौन है। तो आज की वीडियो में मैं इन सब फैक्ट्स के बारे में बताऊंगा और इसके साथ साथ लास्ट में मैं आपको बताऊंगा इन फैक्ट के ऊपर कि कौन सी कंपनीज में आपको इन्वेस्टमेंट्स करना चाहिए। आईटी के सेक्टर में भी इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए काफ़ी सारी कंपनीज हैं। कुछ कंपनीज जो हैं वो सॉफ्टवेयर बनाती हैं, कुछ कंपनी वेबसाइट डेवलप करती हैं, लेकिन कुछ कंपनीज आउटसोर्सिंग की सर्विसेज भी प्रोवाइड करती हैं। यहाँ पर बहुत सारी फिनटेक कंपनी हैं जो फाइनेंशियल और टेक्नोलॉजी को एक करके यहाँ पर एक अलग चीज़ प्रोवाइड करती हैं। इनका अपना खुद का प्लेटफॉर्म होता है और खुद के प्रोडक्ट होते हैं। तो आईटी के सेक्टर में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए काफ़ी सारी कंपनीज हैं जिसमें आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। इसके अलावा कोरोना वायरस पैंडेमिक के बाद आईटी का सेक्टर जो है काफ़ी ज़्यादा बूम हो गया है। यहाँ पर काफ़ी सारी कंपनीज नई नई आई हैं। इसके अलावा इसका ओवरऑल डेवलपमेंट जो है वो काफ़ी अच्छे से हुआ है और इसकी रिक्वायरमेंट आज के ज़माने में बढ़ती जा रही है। IT sector की टॉप फाइव कंपनीज में से एक जिसमें आपको investment जरूर करना चाहिए वो है टीसीएस की। टीसीएस का फुल फॉर्म है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज और अगर मैं इसके बिजनेस की बात करूँ तो इसका बिजनेस काफी सारे सेक्टर्स में फैला हुआ है। इसके साथ साथ ये इंडिया के अलावा भी बहुत सारी जगह से बहुत सारी कंट्रीज में अपना बिजनेस को ऑपरेट करती है। यहाँ पर इसका सबसे मेन रेवेन्यू का सोर्स है वो है business process outsourcing. BPO services provide करता है। टीसीएस अपने बीपीओ के यूनिट से काफी सारी कंपनीज के प्रोसेसेस को हेल्प करती है और ये बैकएंड में काफी सपोर्ट देती है। अगर मैं इसके फाउंडर की बात करूँ, चेयरमैन की बात करूँ, इसके फाउंडर और चेयरमैन है रतन टाटा। अब बात करते हैं सेकंड कंपनी के बारे में। सेकंड कंपनी है इन्फोसिस। इन्फोसिस का बिजनेस मॉडल और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का बिजनेस मॉडल सेम है। यहाँ पर भी इसके काफी सारे क्लाइंट्स हैं। टीसीएस और इन्फोसिस ऐसी कंपनी है जो इंडिया में सबसे ज्यादा एम्प्लॉयज को हायर करती हैं, तो इसकी वजह से आप इस कंपनी के स्ट्रेंथ्स का अंदाजा लगा ही सकते हो। अब हम यहाँ पर बात करते हैं तीसरी कंपनी की। तीसरी कंपनी है विप्रो, जहां पर आप इन्वेस्टमेंट्स करके अपनी इन्वेस्टमेंट्स पर काफी अच्छे खासे रिटर्न्स कमा सकते हैं। विप्रो IT sector की मेजर कंपनी होने के साथ साथ ये एफएमसीजी सेक्टर्स और इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में भी बिजनेस करती है। इसके चेयरमैन है अजीम प्रेम जी। फोर्थ कंपनी है एच सी एल टेक्नोलॉजीज। यहाँ पर ये कंपनी जो है काफी सारे सॉफ्टवेयर बिल्ड करती हैं जो लैपटॉप्स एंड कंप्यूटर्स में यूज किए जाते हैं। इसके अलावा ये कंपनी जो है कस्टमाइजेबल सॉफ्टवेयर बनाती हैं जो बहुत सारे बिजनेस में काम आते हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो ये काफी अच्छी कंपनी है। Last but not the least, यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं एल एन टी इन्फोटेक में। एल एन टी इन्फोटेक का बिजनेस मॉडल भी सेम है। यहाँ पर ये बहुत सारे commercial and non commercial services provide करता है। इसके खुद के बीपीओ सर्विसेज हैं, ये कंस्ट्रक्शन लाइन में है। इसके साथ साथ इसके अलावा भी ये काफी सारे सेक्टर्स में काम करती हैं। तो अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो फ्यूचर में आप अच्छे खासे रिटर्न्स कमा सकते हैं। आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। होप करता हूं कि आज की वीडियो से आपको काफी कुछ समझ में आया होगा। अगर आपको आज की वीडियो का कंटेंट वैल्यूएबल लगा है तो आज की वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। इसके साथ साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off and happy investing.